आज मैं लाई हूँ hara bhara kabab. वैसे तो ये आप सभी ने बहुत बार खाया होगा और बनाया भी होगा, बट मैंने इसे थोड़ा कुछ अलग तरीके से बनाया है। चलिए शुरू करते हैं। एक कढ़ाई में दो चम्मच तेल डालें और उसमें करीब चार चम्मच बेसन लें और उसे भून लें। तीन से चार चम्मच बेसन लें और इसे भून लें। ये बेसन हम इसलिए ले रहे हैं कि मैंने यहाँ पर पालक को ब्लांच नहीं किया है, बारीक काट के पालक लिया। जब तक साथ में हम इसकी तैयारी भी कर लेते हैं। इसके लिए हमें चाहिए पालक, आलू, मटर और ब्रेड crumbs और अदरक, हरी मिर्च। तो हमारा बेसन सिक गया है। एक बड़ा बोल पालक का कटा हुआ इसमें मिला दें। पालक को हाथों से अच्छे से पानी निचोड़ कर फिर काटें, जिससे पानी कम से कम रहे। अब इसे तीन चार मिनट तक सेक लें। पालक की सारी नमी बेसन सोख लेगा। इस मसाले को अब जब ये सिक जाए तो ठंडा करें एक बोल में डालकर। अब इसमें हम मिलाएंगे, मैंने एक बोल मटर, उबले हुए मटर लिए थे, उन्हें भी धनिया पत्ती के साथ मिक्सी में दरदरा पीस लिया था, वो भी इसमें मिला दें। दो आलू कद्दूकस कर लिए थे उबले हुए, वो भी इसमें मिलाएं। साथ ही साथ थोड़े से अदरक हरी मिर्च कटी हुई डाल दें। अब ब्रेड crumbs हम चेक करेंगे हमें कितनी ज़रूरत है, उस हिसाब से डालेंगे। अब इसमें मसाले एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, स्वाद अनुसार काला नमक और एक से डेढ़ चम्मच अमचूर पाउडर या फिर आप डालें चाट मसाला। मैंने यहाँ पर यूज़ किया है चाट मसाला। अब इसे चम्मच से अच्छे से मिलाएं। फिर हम हाथों से इसे मिलाएंगे। अब हमें लग रहा है थोड़ी नमी है तो आप इसमें थोड़े से ब्रेड crumbs और मिला दें। तो मैंने यहाँ पर तीन ब्रेड के मिक्सी में पीस कर crumbs बनाए थे, तो करीब दो ब्रेड के crumbs इसमें लग गए हैं। अब थोड़े से crumbs हम अलग रख लेंगे, उसमें हम थोड़े से चिली फ्लेक्स मिलाकर अलग रख लें। एक तरफ चीज़ के जो क्यूब्स आते हैं ना, उनके छोटे-छोटे टुकड़े कर लें, साथ ही काजू के टुकड़े रख लें। अब इस मसाले से हम एक गोली उठाएंगे, उसे थोड़ी फैलाएंगे, साइड से किनारे ठीक करेंगे और इसमें एक अंदर चीज़ क्यूब डाल देंगे। अच्छे से टिक्कियाँ बनाएं, थोड़ा सा लें मसाला हाथ में, उसे फैलाएं, उसमें एक चीज़ का क्यूब डालें, अच्छे से लपेट वापस गोल करें, चपटा करें और ब्रेड crumbs में इन्हें लपेट लें। ब्रेड crumbs में लपेट कर हाथों से प्रेस कर लें और इसके ऊपर एक काजू का पीस लगा दें। इसी तरह से सारे kabab हम तैयार कर लें। इन्हें थोड़ी देर फिर फ्रिज में रख दें। वैसे भी इन्हें बनाकर आप, अगर आपको कोई आपके घर में पार्टी है या आप सवेरे या शाम को लिए डिनर के लिए बनाना चाह रहे हैं एज ए स्टार्टर, तो आप पहले से सवेरे ही इसकी तैयारी कर कर इसे फ्रिज में रख दें। इससे ये थोड़े से और सेट हो जाते हैं। अब जब हमें इन्हें खाना हो तभी हम इन्हें फ्रिज से निकालें। इन्हें चाहें तो आप डीप फ्राई भी कर सकते हैं, बट मैंने यहाँ पर इन्हें शैलो फ्राई किया। अब एक कढ़ाई में दो बड़े चम्मच तेल डालें और इन्हें एक एक टिक kabab को रखें। इन्हें धीमी आंच पर फ्राई करें। आप चाहें तो इससे भी कम तेल में आप इन्हें कर सकते हैं। इन्हें अच्छे से नीचे सिकने दें, जल्दी ना करें, फिर इन्हें पलटें। बहुत हौले हाथ से इन्हें पलटें। हमारे kabab देखिए बहुत सुंदर से सिक गए हैं। अब दूसरी साइड भी ये सिकने दें, फिर इन्हें एक टिश्यू पेपर पर निकालें और फिर सर्व करें। देखिए मैं काट कर बता रही हूँ, अंदर हमारा चीज़ मेल्ट हो गया और ये इससे इसका टेस्ट बहुत बढ़ जाता है। तो तैयार है हमारा hara bhara kabab. खाएं, खिलाएं और बताएं आपको कैसी लगी।